हलो गाईज कैसे हैं आप लोग मैं आपका दोस्त मिस्तिरी मंसूर आलम आप देख रहे हमारे चैनल ओपिसियल राज मिस्तिरी मैं आपको देखाने जा रहा हूँ एक पीलर का किस तरह रिंग बनाता है वो मैं देखाने जा रहा हूँ कैसे कैसे रिंग बनता है और गोल्ड पिलर में कौन सा रिंग जालने से अच्छा रहता है कितना बाइ कितना रिंग बनता है इधर मेरा रिंग बन रहा है देख सकते है तो अब मैं देखाने जा रहा हूँ तो वीडियो को स्किप ना करें और हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताके आने वाला लोटिपिक्शन आप तक पहुंचे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह रहा पिलार देख सकते हैं यह पिलार का रिंग स्क्वाइर कितना बै कितना है देख सकते हैं यह रहा रिंग पांच इंची बै पांच इंची का ऐसे चोडाई में पांच बै पांच का है पिलार का यह गोलाई देखे मतलब एक औक इंची लगभग कोबरिंग है एक इंची से जादे हैं और यह रिंग का स्क्वाइर है कोना में सात इंची इस कोना से उसकोना सात इंची बात करते हैं पिलार का मुटाई तो एसे दस इंची है पुरा दस इंची बै दस इंची है और यह रहा मेरा पोटिगो का हाइट दरवाजे से तीन इंची नीचे लग भग तीन इंची नीचे उस दरवाजे से यह तीन इंची नीचे है इसको नीचे रखने से एक फाइदा है कि पानी अंदर न जाए इसको दरवाजे से तीन इंची नीचे रखना है जैसे कि ये 6 इंची कैपी भीम हो गया और एक इंटा जड़ाई कर देना है देखें इधर का भी दरवाजा उतने है आप चलिए इधर देखाता हूँ पिलर ये देखें पिलर 10 इंची पुरा है कि कोई ऐसा करता है कि बड़ा ओला 7 बैसाथ का रिंग बांदने से कवरिंग नहीं मिलता है और पिलर मोटा हो जाता है इसलिए ये ही रिंग 5 इंची वाला रिंग बना कर बांद सकते हैं और पिलर का मोटाई पुरा दस आएगा और कोई गोल वाला बांद देता है छड़ी धर उधर होने का चांस रहता है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और लाइक का साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल एकन को दबा दें ताकि आप लोग के लिए ऐसे नए तरीके का वीडियो लाता रहूंगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए ओपिसियल राज और पूरी टीम को दीजिए अजाज़त नमस्कार